परिचाए बच्चो, आज हम अमलिये, ख्षारिये वा उदासीन विलियन को पहचानने के लिए एक प्रयोग करेंगे. ठीक है सेर, सबसे पहले एक पूंद विलियन नीले लिटमस पेपर पर डालें. यदि ये लाल हो जाता है, तो इस कार्थ है कि ये अमलिये वहवाहार प्रदशित करता है. इसके बाद विलियन की एक पूंद लाल लिटमस पेपर पर डालें. यदि ये नीला हो जाता है, तो ये एक शारिये वहवाहार को प्रदशित करता है. और अंत में हम पीसरे समाधान के लिए परीक्षन करेंगे, जिसमें रंग आप परिवर्थित रहता है, जिसकार्थ है कि विलियन उदासीन है, अर्थात हम कह सकते हैं कि सामय अवस्था में है सेर ये सामय अवस्था क्या है? सामयवस्था वो इस्थिती होती है जिसमें चार के अणूओं की संख्या, अम्ल के अणूओं की संख्या के बराबर हो जाती है आईए इस बारे में और अधिक जाने इस पार्ट में आप भातिक और रासाइनिक सामयवस्था की बारे में अधियन करेंगे उद्देश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्निकरने में सक्षम हो जाएंगे विलियन में आईनी सामयवस्था का वर्णन करना अमल, शार वा लवन की अवधरणा की चड़चा करना पी-च स्केल का वर्णन करना अमल, शक्ती को प्रभावित करने वाले कारकों की चड़चा करना लवणों के जल अपघटन और उनके विलियन के पी-च की चड़चा करना बफर विलियन का वर्णन करना विलेता गुणन फल इस्थिरांग को परिभाशित करना विलियन में आईनीक सामयवस्था सोडियम क्लोराइट जैसे पदार्थ का जलिये विलियन सल्फियोरिक अमल इत्यादी में से विद्युत का प्रवाह होता है जबकि शरकरा यूरिया इत्यादी के जलिये विलियन में से विद्युत का प्रवाह नहीं होता है वे पदार्थ जिन में से होकर विद्धुत का प्रवा होता है विद्धुत अब घट्टे यानी इलेक्ट्रोलाइट कहलाते हैं जबकि जिन पदार्थों से होकर विद्धुत का प्रवाहर नहीं होता है, वे विद्धुत अनपघटे यानि नौन इलेक्ट्रोलाइट कहलाते हैं. वे विद्धुत अनपघटे जो अपने विलियन में लगभग पून रूप से आयनिक्रित हो जाते हैं, प्रवल विद्धुत अनपघटे कहलाते हैं, और वे विद्धुत अनपघटे जो अपने विलियन में अपून रूप से आयनिक्रित होते हैं, दुर्बल विद्धुत अब घट्टे कहलाते हैं। वो सामयवस्था जिसमें जलिये विलियन में आयन संबद्ध होते हैं। आयनिक सामयवस्था कहलाती है। अमल चार वा लवन विद्ध अब घट्टे अमल चार वा लवन कुछ भी हो सकते हैं। कास्टिक सोडा, वाशिंग सोडा सामानी रूप से इस्तिमाल होने वाले शार हैं। अमल चार वा लवन अमलों वा क्षारों की अरेनियस अवधारणा। अमल वह पदार्थ है जो जल में मिलाए जाने पर H प्लस आइनों की संद्रता में प्रिधी करता है। शार वह पदार्थ है जो जल में मिलाए जाने पर OH माइनस आइनों की संद्रता में प्रिधी करता है। HCl और HNO3 जैसे अमल जो कि जलिये विलियन में लगभग पून डूप से आइनी करित हो जाते हैं प्रबल अमल कहलाते हैं। जबकि CH3, COOH जैसे अमल जो पून डूप से आइनी करित नहीं होते हैं दुर्बल अमल कहलाते हैं। इसी प्रकार जो क्षार जलिये विलियन में लगभग पून डूप से आइनी करित हो जाते हैं प्रबल क्षार कहलाते हैं। जैसे NaOH और KOH, NH4OH जैसे क्षार जो की आइनी करित होते हैं दुर्बल क्षार कहलाते हैं। H प्लस आइन इलेक्ट्रॉन की हानी से निर्मिद होता है। इसलिए ये एक साधारन प्रोटॉन है और सौतंद्र रूप से विद्धिमान नहीं रह सकता है। इसलिए ऐसा माना जाता है कि ये H3O के रूप में जल के साथ से योजन में जल मिश्रित सो रूप में विद्धिमान रहता है। H3O प्लस आइन हाइडरोनियम आइन कहलाता है। इसी प्रकार हैड्रोकसिल आइन जल मिश्रित होकर H3O2 माइन बनाता है। ब्रॉंस डेड्ड लौरी अमल एवं क्षार उनके अनुसार अमल वो पदार्थ है जो प्रोटौन प्रादान कर सकता है। संयोगमी अमल, ख्षारक योगम, निम्न अभिक्रिया में दिया गया है, अग्रवर्ती अभिक्रिया में जल एक प्रोटॉन अमोनिया यानि ख्षार को प्रदान करता है और अमल के रूप में कारे करता है। अमल द्वारा प्रोटॉन त्यागने से बना हुआ ख्षार, अमल का संयोगमी ख्षार कहलाता है, जबकि ख्षार द्वारा प्रोटॉन प्राप्त करने से बना अमल, ख्षार का संयोगमी अमल कहलाता है। उधारण में OH-H2O का संयुगमी क्षार है और NH4+, NH3 का संयुगमी अमल है. अमलक क्षारक युगम जैसे की H2O बटे OH- और NH4+, बटे NH3 जिनका निर्मान प्रोटॉन की हानी या प्राप्ती से होता है, संयुगमी अमल क्षारक युगम कहलाते हैं. उधारण निमन ब्रोण्स्टेट क्षारों के लिए संयुगमी अमले लिखें. H2O, NH3 और C2H, 5OH विलियन संयुगमी अमल का निर्मान चार से प्रोटॉन की प्राप्ती से होता है, इस तरह दिये गए क्षारों के लिए संयुगमी अमल निर्मान के लिए H2O के लिए संयुगमी अमल H3O+, NH3 के लिए संयुगमी अमल NH4+, C2H5OH के लिए संयुगमी अमल C2H5OH2+. लेविस अमल एवं क्षार लेविस की अवधारना के अनुसार अमल वो पदार्थ है जो इलेक्ट्रोनों के युगम को ग्रहन कर सकता है उधारन के लिए अभिक्रिया में BF3 अमल के रूप में कारे करता है अमलों एवं क्षारों का आइनन जल और इसके आइनी कुतपादों का आइनन इस्थिरांग शुद्ध जल एक दुर्बल विद्युत अब घट्ट है और समीकरण के अनुसार आइनी कृत होता है अथवा सामाने रूप से इस तरह से लिखा जाता है जिसके लिए आइनन इस्थिरांग निम्न के द्वारा निरूपित किया जाता है के आई बराबर ह प्लस की सांद्रता गुणे ओएच माइनस की सांद्रता बटे ह2ो की सांद्रता चुकी जल आशिक रूप से आइनी कृत है इसकी ग्यात होने वाली सांद्रता आंशिक रूप से आइनिक क्रेथ होगी. इसकी सांद्रता आइनन स्थिरांग के आई के साथ संयोजित हो सकती है और एक नया स्थिरांग देती है, जो जल का आइनिक गुणन फल के डबल्यू कहलाता है. माना ये समिकरण एक है, शुद्ध जल में OH- की सांद्रता H+, के बराबर होती है. इसलिए 25 डिगरी सेल्सियस पर जल में H+, कमान ग्यात किया जाना है. इस तरह 25 डिगरी सेल्सियस पर आइनिक गुणन फल कमान बराबर है. पिएच स्केल विलियन के पिएच हाइडोजन आइन सांद्रता के रणात्मक लगुगणक के रूप में परिभाशित किया जा सकता है. 25 डिगरी सेल्सियस पर उदाजीन चल के लिए पिएच बराबर माइनस लॉग एक दशमलोग शूनने गुणे दस की घात माइनस साथ जो की साथ के बराबर है. 25 डिगरी सेल्सियस पर हम लिए वाक्षारिये का समरूपी पिएच क्रमशा साथ से कम और साथ से अधिक होगा. हम पिएच स्केल को हाइड्रॉक्सिल आइन सांद्रता के रणात्मक लगुगणक के रूप में परिभाशित कर सकते हैं. पिएच तथा पी ओ एच दोनों एक दूसरे से निम्न समीकरण के द्वारा संबद्ध हैं. पिएच प्लस पी ओ एच बराबर पी के डव्लिव। पी के डव्लिव कमान 25 डिगरी सेल्सियस पर 14 है. पी के डव्लिव हाड्रोजन और हाइड्रोकसिल आइनों की आपेकशिक सांद्रता को नियंत्रित करता है, क्योंकि उनका गुडन फल इस्थिर रहता है. दुर्बल अमलों का आइनन इस्थिरांग दुर्बल अमल एचेक्स के विशे में विचार करें, जो की जलिये विलियन में आशिक रूप से आइनिक रित होता है, और इसे एचेक्स की आरंभिक सांद्रता के रूप में निरूपित किया जा सकता है, जो माना किसी है? माना आइनन परिवर्तन का प्रसार अलफा है, तो एचेक्स सामिय सांद्रता सी माइनस सी अलफा है, एच तीन ओ प्लस सामिय सांद्रता प्लस सी अलफा है, तथा एचेक्स माइनस सामिय सांद्रता प्लस सी अलफा है, अभी क्रिया के लिए साम में इस्तिरांग है के ए बराबर सी वर्ग अल्फा वर्ग बटे सी गुडें एक माइनस अल्फा के ए बराबर सी अल्फा वर्ग बटे एक माइनस अल्फा के ए को अमल एचेक्स का वियोजन या आइनन इस्तिरांग कहा जाता है इसे molar सांदरता के रूप में निरूपित किया जा सकता है hydrogen ion सांदरता का pH scale प्राप्ट करने के लिए विस्तारित किया जा सकता है दुर्बलक्षारों का आइनन दुर्बलक्षार XOH के आइनन को इस प्रकार निरूपित किया जा सकता है चार के आइनन के लिए साम में स्थिरांग को केबी द्वारा निरूपित किया जा सकता है और ये चार आइनन स्थिरांग कहलाता है इसे निम्न रूप में दर्शाया जाता है यदि आरंबिक सांड़ता सी है और चार के आइनन के मातरा अलफा है तो साम में स्थिरांग को निम्ले रूप में लिखा जा सकता है के बी बराबर सी अलफा वर्कवटे एक माइनस अलफा हाइडोजन आएन सांदरता का पी एच स्केल प्राप्त करने के लिए विस्तारित किया जा सकता है के ए और के बी के मध्धे संबंध अभिक्रिया के लिए साम में स्थिरांग एकल अभिक्रियाओं का गुडन फल होता है इसे निम्ना नुसार प्रदशित किया जा सकता है के नेट बराबर के एक, के दो, के तीन इत्यादी संयुगमी अमलक शारक युगल के लिए के ए, के बी बराबर के डबल्यू दूई तथा बहुक्षार की अमल एवं दूई तथा बहु अमली एक्षार वे अमल जिनके एकणों में से एक से अधिक आइनन योग के हाइटोजन परमानों होते हैं बहुक्षार की अमलों के रूप में जाने जाते हैं दोईक्षार की अमल H2M के लिए माना ये अभिक्रिया एक है, माना ये अभिक्रिया दो है, अभिक्रिया एक के लिए सामिस्थरांग निम्न है. KAA को प्रथम आइनन इस्थरांग कहा जाता है, अभिक्रिया दो के लिए सामिस्थरांग निम्न है. के ए दो को दुईतिय आइनन इस्तिरांग कहा जाता है। स्थिर्व वैद्युत्पल अधिक होने के कारण के ए एक के ए दो से पड़ा है। अमल सामर्थ को प्रभावित करने वाले कारक आबंद सामर्थ है। अमलिये प्रोटॉन और अन्य शेश अनुओं के मद्धे आबंद की सामर्थ का अमलता पर प्रभाव पड़ता है। सामाने रूप से आबंद जितना दुरबल होगा अमल की अमलता उतनी ही अधिक होगी। आबंद ध्रुमर्था अमलिये हाइडोजन एवं अन्य परमाणूं के मद्धे उच ध्रुवी आबंद प्रोटॉन के लिए अनुओं को छोड़ना आसान बनाता है। और इसे अध्रुवी आबंद की तुलना में अपेक्षा कृत अधिक अमलिये बनाता है। उसे पंक्ति में तत्वों की अमलों के लिए आबंद समर्थ एक दूसरे के और अधिक समानता की ओर प्रावृत्त होते हैं। और इसलिए अमलिकी समर्थ निर्धारण में आबंद की ध्रुवन्ता मेहत्पून भूमी का निभाता है। क्योंकि ध्रुवन्ता संबंधित परमाणों की वैद्युत रणात्मक्ता पर निर्भर होती है। अमलिकी समर्थ में वैद्युत रणात्मक्ता के साथ बढ़ोत्री की प्रावृत्ती होती है। क्योंकि आबंद अधिक ध्रुवन्ता की ओर प्रावृत्ति होता है। आयन प्रभाव किसी आयनिक सामे में वो विस्थापन है, जो किसी ऐसे विले के मिलाए जाने के कारण है, जो वो आयन प्रदान करता है, जो सामे वस्था में भूमी का निभाता है। एसेटिक अमल HC2, H3O2 पर विचार करें। यदि हम इस विलियन में जलिये HCl मिलाएं, हम जानते हैं जलिये HCl प्रभल अमल है, ये जलिये HCl आयन प्रदान करता है, जो एसेटिक अमल आयनन के लिए समी करण में दाएं पक्ष में उपस्तित है। लीचेतिलियर के सिध्धान्त के अनुसार सामिस सैयोजन बाई और इस्थानांत्रित हो जाएगा। एसेटिक अमल के आयनन की मात्रा में एक प्रबल अमल के मिलाए जाने पर कमी आती है। एसेटिक अमल के आयनन में जलिये सियल द्वारा ये कमी उभैनिस्थ आयन प्रभाव का एक उधारण है। लवणों का जलाब खटन तथा उनके विलियनों का पी एज। जलाब खटन वह प्रक्रिया है जिसमें जल लवण से अभिक्रिया करके अमल एवं शार बनाता है। दुर्बल अमल एवं प्रबल क्षार वाला लवण। लवण MX का जलाब खटन इस प्रकार का है। पून वियोजन होता है, जबकि दुरबल अम्ल HX लगभग अवियोजित रहता है. इस प्रकार के विलियन का pH साज से अधिक होता है. लवणों का जलाब खटन एवं उनके विलियनों का pH प्रबल अम्ल एवं दुरबल ख्यार का लवण लवण Mx का जलाब खटन इस प्रकार का है Mx के विलियन में प्रबल अम्ल Hx का पूर्ण वियो जन होता है जबकी दुरबल ख्यार M-O-H लगभग अवियो चित रहता है इस प्रकार के विलियन में pH साथ से कम होता है दुर्बल अम्ल एवं प्रबलक्षार वाला लवण लवण Mx का जलाब घटन इस प्रकार का है Mx विलियन में दुर्बल अम्ल और दुर्बलक्षार दोनों अंशिक रूप से अवियोजित स्वरूप में रहते हैं इस प्रकार के विलियन का pH निम्न है pH पराबर 7 प्लस 1 बटे 2 गुने PKA माइनस PKB यदि PKA माइनस PKB कमान pH 7 से अधिक है वा धनात्मक है और यदि PKA माइनस PKB कमान pH 7 की अपिक्षा कम है वा धनात्मक है बफर विलियन को ऐसे विलियन के रूप में परिभाशित किया जाता है जो अम्ल याक्षार की अल्प मात्रा मिलाए जाने पर pH में परिवर्तन का प्रतिरोध करता है बफर क्रिया बफर विलियन की वहक्षमता है जो अम्ल वाक्षार मिलाए जाने पर pH में परिवर्तन का प्रतिरोध करती है बफर क्रिया कहलाती है नाइट्रिक अम्ल या हाइड्रो क्लोरिक अम्ल जैसे प्रभल अम्ल कम pH पर बफर के रूप में कारे करते हैं किसी विलियन में विलेता लवन की लेटिस एंथेलिपी यानी पूरोश्मू तथा आइनों की विलाय की योजन एंथेलिपी पर निर्भर करती है किसी अल्प विले लवन के लिए जो सामय वस्था स्थापित करने के लिए वियोजित होता है विलेता गुणन फल इस्थिरांग को निम्न रूप में परिभाशित किया जा सकता है इलेक्ट्रो लाइट सूत्र में जहां AY प्लस वा BX माइनस संबंदि धनात्मा केवं रनात्मा काईनों को निर्दिष्ट करते हैं और X वा Y इन आईनों की संख्या को निरूपित करते हैं इसलिए दिये गए तापमान पर किसी अल्प विले लवन के विलेता गुणन फल को संत्रिप्त विलियन में इसके आईनों की संख्या की अवरिद्धी के बराबर होती है जिसमें प्रतेक सांद्रता पत की घात विद्द अब घटनों के वियोजन को प्रदश्यत करने वाले समीकरण में आने वाले आईनों की संख्या की अवरिद्धी के बराबर होती है लवन की विलेता ग्यात होने पर इसके विलेता गुणन फल की गणना की जा सकती है उधारन के लिए मान लें AB लवण है किसी विशिष्ट तापमान पर इसकी विलियता S मोल प्रतिलीटर है लवण के S के मोल आइनी कृत होकर A प्लस के S मोल तथा B माइनस के S मोल देते हैं KSB बराबर है A प्लस की सांदृता गुणे B माइनस की सांदृता के जो की बराबर है S कुडें S यानी S वर्ग के आइनिक लवणों की विलियता पर उभेनिष्ट आइन प्रभाव यदि NaCl विलियन में AgCl विलियन मिलाया जाए जिन में उभेनिष्ट आइन के रूप में Cl माइनस है तो AgCl की विलियता कम हो जाएगी क्यूंकि NaCl से Cl माइनस निकल कर Ag प्लस के साथ संयोजित होकर बनाता है इसी प्रकार यदि इसके एक आयन की सांदृता में कमे आती है तो दोनों आयनों की सांदृता बढ़ाने के लिए एक बार पुना KSP बराबर QSP होने तक अधिक लवण वियोजित होगा ये इसके लिए भी लागू होता है जो की NaCl विलियन में HCl का इस्तिमाल करते हुए Cl माइनस दोरा अवक्षेपित होता है उभेनिस्ट आयन प्रभाव को किसी विशेश आयन के लगभग संपून अवक्षेपन के लिए उप्योग किया जाता है क्यूंकि द्रविमान निर्धारण दोरा भारात्मक आकलन हे तो इसके आंशिक विलय लवन का की एस्पी मान बहुत कम होता है क्या आप जानते हैं प्रभल अमल उच्छ रूप से संक्षारग होता है उधारण के लिए सल्फ्योरिक अमल वे धात्मों को वियोजित कर सकते है जो ख्षार जल में वियोजित हो जाता है ख्षारग कहलाता है जब आप किसी अमल को ख्षारग में मिलाते हैं तो दोनों उदासीन हो जाते हैं अमल और क्षारक एक साथ अभिक्रिया करके लवन और जल बनाते हैं सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संग्षेप में दोहराएं वह साम में जिसके जलिये विलियन में आयन समलित होते हैं आयनिक साम में कहलाता है अरेरियस के अनुसार अमल वह पदार्थ है जिसे जल में मिलाने पर H प्लस आयनों की संद्रता में बढ़ोत्री होती है जबकि क्षार वह पदार्थ है जिसे जल में मिलाने पर OH माइनस आयनों की संद्रता में बढ़ोत्री होती है बॉन्स्टेड एवं लौरी के नुसार अम्ल वो पदार्थ है जो एक प्रोटॉन प्रदान कर सकता है वह क्षार जो अम्ल द्वारा त्यागे गए प्रोटॉन के कारण बनता है अम्ल का सयुग में क्षार कहलाता है जबकि वो अम्ल जो अक्षार द्वारा ग्रहन किये गए प्रोटॉन के कारण बनता है अक्षार का सयुग में अम्ल कहलाता है लेविस के नुसार अम्ल वो पदार्थ है जो इलेक्ट्रोनों के युक्म को ग्रहन कर सकता है क्षार वो पदार्थ है जो इलेक्ट्रोनों के युग्म को प्रदान कर सकता है किसी विलियन के pH को हाड्रोजन आयन की सांद्रता के रिनात्मक लगुगण के रूप में परिभाशित किया जा सकता है जलाब खटन वह प्रक्रम है जिसमें जल लवन के साथ अभिक्रिया करके अम्ल और ख्षार बनाता है बफर विलियन को उस विलियन के रूप में परिभाशित किया जा सकता है जो अल्प मात्रा में अम्ल या ख्षार मिलाए जाने पर pH में परिवर्तन का विरोध करता है दिये गए तापमान पर किसी अल्प विलै लवन के विलैता गुड़न फल को संत्रिप्त विलियन में इसके आयनों की सांध्रता का गुड़न फल के रूप में परिभाशित किया जा सकता है जिसमें प्रतेक सांद्रतापत की घात वित्वत अबघटनों के वियोजन को प्रदशित करने वाले समिकरण में आने वाले आइनों की संख्या की आपरित्ति के बराबर हुती है